हेल्लो फ्रेंड्स स्वागत आप सभी का मेरी यूटूब चैनल अंजली ब्लॉक्स पर फ्रेंड्स वीडियो सुरू करने से पहले आप मेरी वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले आपके लिए बहुत ही जबरदस्त वीडियो लाई हूँ और उमीद है आप लोगों को बहुत पसंद आएगी अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूले यह है हमारे गउं की छानी जैसे कि आप जानते है कि पहले के हमारे दादा पर दादा लोग छानियों जाया करते थे हमारे गउं में ये दिती रिवाच परमपरा अभी भी चली आ रही है और आज मैं भी अपने गउं की च्छानियों में काफी लगवग तस बारए साल बाद मैं भी च्छानियों में आई हूँ च्छानिया का इंवार्मेंट मुझी बहुत ही जञान पसंड है यहां का रहयें सहय एक दम नैचुरल हवा हुआ सब कुछ नैचुरल ताजह सब कुछ यहां पर बहुत ही मजाते हैं जब आप लोग कभी रहें होंगे कोई ना कोई च्छानियों में तो आप लोग जान सकते हैं कि चानियों में कितना आनंद जीवन है। यहां पे लोग पस्वों को ले जाते हैं तीन चार महिने के लिए वर्षात के मौशम पे और पस्वों के लिए गाउं में चारा नहीं मिलता है। लेकिन वो की चड़ वगेरा जादा हो जाता है वर्षात के मौशम पे इसलिए लोग अपने धन चानियों ले जाते हैं और धनों का पालन पोसन भी अच्छा होता है चानियों में चानियों में मजबूत घास पकी घास रसीली घास होती है जिसे हमारे पासों जानवर खुब ताकतवर वजनदार होते हैं और जब हम लोग चानियों में तीन-चार मही में बेतित कर लेते हैं तो आखिर में देपता की पूजा देनी पड़ती है बहरुदेपता बोलते हो जिसे और आज हमारी च्छानी में वही पूजा है च्छानियों के बहरुदेपता के मंदीर जा रखे और हमारी गाउं की औरतें यहाँ बहरुदेपता के पास थोड़ा उन्हों यह पर्षन करने के लिए रासुन रित्या कर दिया है जैसे कि आप वीडियो के मादम से देख सकते हो गाइस मैं आपको बताना चाहते हूं की जो हमारे गाउं की च्छानी है वहाँ का नाम मांजी है और मांजी पढ़ता है डोटिताल मार्ग पे हमारे चानियों से मांजी से डोटिताल की दूरी पांच किलोमेटर दूर है और यहाँ प्रियाटक स्थल में आता है यहाँ पे दूर दूर से सेल आनियां गुमने आते है और जैसे कि देश वीडेश से फॉरन कंट्रिशे भी लोग यहां घुमने आते हैं अंग्रेज लोग काफी आते हैं और कुछ अपने देश से आते हैं महारास को लोकता कभी आपको भी मौका लगे तो आप भी जरूर आएगा हमारे इदर गुमने मा अनपुर्णा और भगवान गनिश जी के दर्शन करने जरूर आएगा और देखके जाएगा कि हमारे इदर किस तरह से लोग देवी देवताव में आस्ता रखते हैं पुरानी दितिरी वाज प्रमप्राओं को निवाते हुए आगे का जिवाज हमारे पहाड की असलिसान यह है कि हमारी जो पहचान है वो हमारे कपड़ों से हमार पहना और हमारे पूरवजों दादा पर दादाओं के जो हमें दिये हुए संसकार उसी को आगे बढ़ाना हमारे गाओं के लोग बहुत ही सीधे भूले होते हैं अपनी जो हमारी गड़वाल की परमपरा है यह हमीं लोगों हमारे गाओं के लोगों और गड़वाल में ती लोग हैं जिनकी वज़े से अभी तक गडवाल की सेंस किरती मान मरियादा जिंदा है जो इस प्रमपरा को निभाते आ रहे हैं जैसे कि आप देख सकते हो कि जो हमारे दादा पर दादा लोगों ने किया था वो अभी तक भी हमारे गौँ में चली आ रही उपर था और हम यह चाते हैं कि भबिश्य में यह कभी बन्द नहों हम इसे कंटिन्यू रखना चाते है इसलिए हमारे गाओं के कुछ लोग ऐसे भी किसकुछ लोगों का मान ऐसे है कि हम सहर नजाके अपने गाओं गलियों को सजाके अपने च्छानियों में रहेंगे अपने बच्चों को उन्हें सिखाएंगे उन्हें बताएंगे कि हमारे दादा परदादा किस तरह से रहे है और बहुत चीज़ ऐसी है जो हमें सिखने को मिलती है या लोगों को सिखने को मिलती है हमारे गाउं के लोगों से और आज हमारे गाउं के जो धन पसू है वो अब गाउं की और परस्तान करें यहां पे तीन-चार महीने रहने के बाद हम महीने के लास्ट के दिन आई थे और इस दिन सामान ले जाए और अब मैं आपको दिखाऊंगी मेरे ताव जी गाई छोड़ रहे है मतलब गाई पिला अब मैं आपको वहां ले जाती हूं देखिए किस तरह से मेरता हूं जी गाई का दूद निकाल रहे है गाई का दूद बहुत मीठा होता है सच बताए तो मन नहीं कर रहा है गाउं के और जाने का क्योंकि यहां बहुत ही मजा रहे है और आज हम लोग गाउं के और प्रस्तान करेंगे मैं कल आई थी और आज नीचे जाएंगे हम लोग यह देखिए प्यारा सा हिरन का बच्चा है कि देखिए क्यूट सा हो गया यह हमें जंगल में मिला था हम इसको पाल रहे हैं अब जब बड़ा हो जाएगे तो से जंगल में छोड़ देंगे और यह दन पासू हमारे जा रहे है गाउं के और प्रस्तान कर चुके हम और यह हैं विजार देखता पेड़ पेड़ पे होता है यह जंगलों में धन गाई पासू पक्षी की रख्चा करते हैं और यहां पे हम उन्हें फूर के बूलते पूजा पार्ट करते हैं रोट सिर्फर आदे चुन्नी वगएर देते हैं पूजा पार्ट करते हैं और भगवान को धन्यवाद करते हैं कि आपने हमारे पस्वों की रख्चा की हैं इस तरह से परातना करते हैं अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ना भूले मैंने इस वीडियो बहुत मेहनत से बनाई है मुझे ही पता है इस वीडियो को बनाने के लिए मुझे क्या क्या करना पड़ा कि इतनी एडिटिंग वगेर कितने स्व प्रहन सेहन गडवाल का पहाड़ी खाना खान पान प्रम परावनी आपको इस वीडियो के माद में से दिखाने की कोशिश की है चोटा से वीडियो था और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना नभूले मैं